बिसमिल्लाइब रुख्मानुर्खेम। चप्टर शिक्स की नुमेरिकल की थियोरी को मैं डिसकस करने जा रहा हूँ। यह बड़ी सिंपल सी थियोरी है इसके जरीए इनिशाललाँ आप तमाम नुमेरिकल रिलेटेड चप्टर नंबर 6 अराम से कर लेंगे। देखे हमने चप्टर नुमेर 6 के अंदर एक टॉपीक पड़ा था हुआँ जिसे हमने हेडिटिंग दी थी मेस ऑफ अर्थ की और ये आप मै्ट्रिक में भी ये टॉपीक पड़ते हैं मैस अफ अफ अर्थ का अ हो इसके वा था कि यह हमारे पास अर्थ है और अर्थ के मैस को हमने कया था और हमने gm e m upon r e square जिसमें r e जो है वो radius of earth है यह हमने apply किया था और फिर हमने कहा था अगर हमने कोई mass रखा हुआ है तो वो mass हमेशा downward यानि एक weight apply करेगा तो वो जो weight है वो basically एक force ही तो होती है जो weight है इस w के पर arrow सी लगा रहा हूँ ताकि आप इसको work ना समझ लें यह weight है और इसके पर arrow लगाया weight is a vector quantity तो यह जो weight है यह क्या हो जाएगा यह mg हो जाएगा इसको हमने कहा था equation number one इसको हमने कहा था equation number two और दोनों equations की चुकि left hand side same है तो दोनों की right hand side को हमने compare कर लिया था तो दोनों की right hand side को अगर हम compare करते हैं तो एक बनता है mg is equal to capital gme upon re square साथ में आपे m बी है ठीक है sorry तो यह जो m था इस m से इस m को हमने cancel कर दिया तो हमारे पास जो g था वो बन गया था capital gme upon re square यह हमारे पास आया था इसके बाद next step हमने क्या किया था हमने next step यह किया था कि जनाब हमने mass of earth की हमें value चाहिए तो हमने me को यहीं पर रहने दिया तो यह जो re square है यहाँ पर divide हो रहे है तो question के दुसी तरफ जाकर क्या हो जाएगा multiply हो जाएगा तो मैंने इसको लिखा gre square और यह जो capital g है यहाँ पर के divide हो जाएगा तो this becomes capital g तो हमने यहाँ से यह mass of earth निकाला था इस वक्त यह जो mass of earth हमने निकाला था यह मेरे लिए कोई importance नहीं रखता मुझे इसको कोई discuss नहीं करना इसलिए मैं इसको cross कर रहा हूँ ठीक है यह मेरे topic नहीं है मैंने इससे जो एक step पहले यह equation है this is one of the most important equation मेरे लिए class और यह क्यों most important equation है यह इसलिए equation है कि यह जो g है यह acceleration due to gravity है कहाँ पर earth पर कैसे बता जला earth पर क्योंकि mass भी earth का है और radius भी earth का है जो के हमें मालूम है कि जमीन की surface पर कितनी होती है 9.8 होती है और unit होता है meter per second square तो अगर हम आप से यह पूछाएं कि जी earth पर gravity की value कितनी होती तो आप बताएंगे 9.8 meter per second square लेकिन अगर हम आप से पूछें कि earth पर gravity की value 9.8 कैसे है यह इसका formula क्या है तो class यह जो सब कुछ लिखावा यह इसका formula आज यानि capital G की value put करें mass of earth की value put करें radius of earth put करें पर square apply करें तो आपके पास earth की gravitational acceleration की value आएगी जो के 9.8 आती है तो यह हमारे पास इसका formula है और इसी formula से अब हम transform कर सकते हैं बहुत सारे formula मसला अगर वो मुझे कहता है कि भई आप मुझे acceleration due to gravity बताए on the surface of moon m लिख देता हो moon को ठीक है यह मैं इस वक्त बात करने जा रहा हूँ for किसके लिए moon के लिए तो अगर moon के लिए कह रहा है तो मैं gravity moon के लिए g m लिख दूँगा क्या capital G change होता है g नहीं capital G is universal gravitational constant तो it remains g अगर earth की gravity है तो earth का math लिख है अगर moon की gravity है तो मैं mask किसका लिखूँगा moon का लिखूँगा अगर earth की gravity थी तो earth के radius पे square लगाए अगर moon की gravity मैंने लिखनी है तो moon के radius पे square अप्लाई करूँगा देखें कितने असानी से formula drive हो गया ठीक है इसी तरीके से अगर मुझे first करें यह formula बनाना है for planet Jupiter के लिए तो अगर मैं Jupiter के लिए यह formula बनाने जा रहा हूँ तो मैं gravity लिखूँगा किसके लिए Jupiter के लिए is equal to देखें कि अब मैं कैसे transform करूँगा क्या capital G change होता है G नहीं तो capital G remains the same अगर Earth की gravity थी तो Earth का mass था अगर Jupiter की gravity है तो mass इसका आजएगा Jupiter का आजएगा अगर Earth की gravity थी तो Earth के radius पे square था अगर Jupiter की gravity लिख रहा हूँ तो मैं Jupiter के radius पे square अप्लाइ करूँगा कितने असानी से formula बनते जा रहे है ठीक है इस तरीके से formula बनते चले जाएंगा मारे पास अब first करें कि जी हमें एक नया planet मिलता है जिसे को हम कहते है planet x तो अगर मैं first करो for एक planet x है मुझे नहीं मालूँ वो planet कौन से है लेकिन वो planet x के उपर मैं acceleration due to gravity मालूम करना चाहरा हूँ तो formula क्या बन जाएगा यह formula बनाने के simple सी technique है इसमें इसके बाद यह values होती है यह values आप put करते चले जाएं तो आपको formula numerical असानी से के साथ solve हो जाता है इसके बाद मैं कुछ numerical solve करके दिखाता हूँ आपको